उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग की सदस्य सुनीता बंसल आज शाहजहांपुर पहुँची। यहाँ उन्होंने डिग्री कॉलेज की छात्राओं को सरकार की खास योजना मिशन शक्ति और अभ्युदय योजना के बारे में बताया। उनका कहना है कि सरकार अभ्युदय योजना के तहत प्रशासन की पाठशाला के तहत छात्र और छात्राओं को सिविल सेवा की परीक्षा की तैयारी के लिए वर्चुअल क्लास से जोड़ेंगी, जिसमें शासन के आईएएस और वरिष्ठ आईएएस अफसर सिविल सर्विसेज की तैयारी करवाएँगे। उनका कहना है कि सरकार का उद्देश्य है कि जो लोग पैसों के अभाव में सिविल सेवा की तैयारी नहीं कर पाते हैं, उनके लिए सरकार इस तरह की खास योजना के तहत उन्हें परीक्षा की तैयारी करवाएगी। राज्य महिला आयोग की सदस्य सुनीता बंसल का कहना है कि सरकार पहले से ही मिशन शक्ति के तहत छात्राओं को स्वावलंबी बनाने के लिए ठोस कदम उठा रही है। शहर के आर्य महिला डिग्री कॉलेज में हुए खास कार्यक्रम में राज्य महिला आयोग की सदस्य ने छात्राओं से बातचीत की और उनकी समस्याओं को जाना।
अ, महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में हमारी उत्तर प्रदेश सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है और बेटियों के लिए बहुत सारी ऐसी योजनाएँ शुरू की गई हैं और अब उसमें उन्हें अवेयर करने के लिए प्रशासन की पाठशाला का आयोजन किया गया है, लगातार चलेगा ये, ताकि जो हमारी बेटियाँ हैं वो उनको किसी भी तरीके से दिक्कत नहीं हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो कोचिंग हो, किसी भी क्षेत्र में हमारी बेटियों को आगे बढ़ने में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो, इसके लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था।
किस तरीके से ये पाठशाला चलाई जाएगी?
आ, ये पाठशाला जो है वो मिशन शक्ति जो है आ, उसके अंतर्गत है। मिशन शक्ति के अंतर्गत जो बहुत सारी हमारी योजनाएँ हैं लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए, तो इसमें अभी जो हमारे अधिकारी हैं उनको भी शामिल किया गया है। हमारे हर ज़िले के जो जिलाधिकारी हैं उनके माध्यम से, जो महिला कल्याण के अधिकारी हैं उनके माध्यम से एक ऐसे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करके उनको इन सभी चीज़ों के बारे में लड़कियों को जानकारी दी जाएगी। महिला सुरक्षा को लेकर बहुत सारी ऐसे एंटी रोमियो स्क्वाड है वो गठित किया गया है। इसके अलावा महिला हेल्पलाइन है बहुत सारी, जो हम इसके अलावा हमारा जो महिला आयोग है, ये हम सभी लोग महिला सुरक्षा को लेकर ही काम कर रहे हैं कि लड़कियाँ जो है अपनी सुरक्षा को लेकर जागरूक रहें, उन्हें कहाँ पे हेल्प मिलेगी, किस तरीके से वो हेल्प ले सकती हैं, उसके लिए उनको उनको अवेयर किया जा रहा है। इन सब के बारे में उन्हें जानकारी दी जा रही है ताकि आगे बढ़कर वो उनके साथ जो भी घटनाएँ हो रही हैं उसका वो डटकर सामना कर सकें, उससे बाहर निकल सकें।
एक विशेष कार्यक्रम काफ़ी दिनों से संचालित है मिशन शक्ति। इसमें नारियों की सुरक्षा, सम्मान और स्वावलंबन से जुड़ा हुआ है। अगर नारी वर्ग जो है उत्थान करेगा, प्रगतिशील होगा, मना सुरक्षित होगा, सम्मानित होगा और स्वावलंबन की दिशा में आगे बढ़ेगा तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव केवल पारिवारिक नहीं, सामाजिक और राष्ट्रीय स्तर पर भी दिखाई पड़ेगा। इसलिए नारी सशक्तिकरण का अभियान हम सब के बीच में संचालित है और मैं अपने महाविद्यालय स्तर पर इस कार्यक्रम को काफ़ी दिनों से यथा समय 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 पर करती ही रहती हूँ, ताकि छात्राएँ अपने सुरक्षा संबंधी नंबरों की जानकारी प्राप्त कर सकें, माने आर्थिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, पारिवारिक स्तर पर कैसे वो उन्नति करें, कैसे वो अपनी स्थिति बेहतरीन करें और कैसे समाज में निर्भीक रूप से अपना कार्य करने के लिए कहीं भी जा सकें, इसके लिए मतलब सशक्तिकरण की योजना बहुत ही ज़रूरी है।